दोस्तों, आपके फेवरेट शो Sasural Simar Ka 2 में आगे क्या हो रहा है, चलिए बात करते हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं Bollywood Spy. दोस्तों, एपिसोड में आपने देखा किस तरीके से गगन ने तो साफ कर दिया कि वो अदिति से प्यार नहीं करता है और ये सुनकर सभी को धक्का लगा, फिर चाहे वो Simar हो, आरव हो, अदिति तो है ही, और चाहे अदिति की माँ हो। हमने देखा दोस्तों, हाथापाई होती है, मारपीट होती है, बहुत बवाल होता है और उसके बाद फाइनली अदिति और घर वाले वापस आ जाते हैं घर पर। लेकिन दोस्तों, सवाल ये है कि मोहित तो लड़का ठीक नहीं है, यानी कि मोहित से तो शादी नहीं करनी है। ऐसे में आरव कहता है कि चलो हम कुछ करते हैं और बड़ी माँ से बात करते हैं। हमने देखा दोस्तों कि आरव और Simar जो है वो बड़ी माँ से बात करने के लिए जाते हैं इसी शादी के मतलब में। वहीं दोस्तों, अब प्रोमो में नजर आ रही है एक नई कहानी। प्रोमो में नजर आ रहा है कि बारात सामने है और यहाँ पर मोहित जो है वो Simar से डांस करने के लिए कहता है। जहां Simar कहती है कि नहीं, हमारे घर में ये नाच गाना नहीं होता है, वहां मोहित एक तरीके से धमकी देते हुए कहता है कि भाई वो तो करना पड़ेगा, वरना हम वापस लौट जाएंगे और आप लोगों की बेइज्जती होगी, बड़ा मजाक बन जाएगा आप लोगों का। इस तरीके से मोहित बोलता हुआ नजर आता है। फिर हम देखते हैं दोस्तों कि ये सब सुनकर Simar जो है वो डांस करने लगती है उनके साथ और Simar को घेर के चारों तरफ बाराती डांस करने लगते हैं। इतने में गीतांजलि देवी यानी कि बड़ी माँ गुस्से में तमतमाती हुई आती हैं और कहती हैं बंद करो ये सब, यानी कि बहुत गुस्से में बड़ी माँ यहाँ पर नजर आती हैं। यानी कि दोस्तों यहाँ पर बड़ी माँ को कुछ तो खटक गया है। लेकिन सवाल यह है कि क्या वाकई उनको कुछ खटका है या फिर ये Simar और आरव की कोई चाल है बड़ी माँ से ही इस शादी के लिए इनकार करवाने के लिए। आपको क्या लगता है दोस्तों, कैसी जा रही है ये कहानी? कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और आगे क्या लगता है आपको दोस्तों, क्या ये शादी होगी या फिर बड़ी माँ ही इस शादी को कैंसिल करती हुई नजर आएंगी? साथ साथ दोस्तों ये भी नहीं भूलना है कि आरव और Simar के रिश्ते को भी अब कम समय बचा है, जो मोहलत मिली हुई थी। क्या लगता है दोस्तों आपको, क्या आरव और Simar अलग हो पाएंगे या फिर इन दोनों के बीच प्यार और गहरा हो जाएगा? अभी के लिए इतना ही, देखते रहिए Bollywood Spy.